फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे। और आज मैं आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी मैं बोलूँगी क्योंकि मे, मेरे हिसाब से वो न्यू थी रेसिपी। ये है paneer tikka जैसा, पर paneer tikka नहीं है, ये kadhai paneer tikka सब्जी है, क्योंकि मैं इसको कढ़ाई में बनाऊँगी। मेरे पास में टिक्का बनाने के लिए वो ना ही स्क्यूवर थे, ना ही वावी क्यूब था, कुछ नहीं था, तो इसलिए मुझे कढ़ाई में बनानी थी और ड्राई नहीं बनानी थी, इसलिए मैंने थोड़ा सा <clears throat> बताती हूँ आगे कि मैंने क्या किया था। तो मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च ले ली है, प्याज कट कर लूँगी मैं, टमाटर भी कट कर लूँगी। तो टमाटर की सारी सीड्स मैं निकाल दूँगी, जो पल्प टाइप रहता है ना वो निकाल दूँगी। और उसको और शिमला मिर्च और प्याज को तीनों को एक जैसे कट कर लेंगे हम लोग, और पनीर भी कट करके रख लेंगे। सारी की सारी चारों चीज़ें एक जैसी कट हम करके रखेंगे। तो अगर शिमला मिर्च नहीं डालना चाहें तो मत डालिएगा, पर मैंने तो यहाँ पे तीनों चारों चीज़ें डाली थी, क्योंकि इससे ही सब्जी का जो बेस है ना इसी से बनेगा। सबसे शानदार ये सब्जी लगती है, मैंने बनाई तो। और प्याज देखिए आप मैं कैसे निकाल रही हूँ, अलग-अलग करके पेटल निकाल लेंगे इनके, और जो वो बीच में बचता है उसको साइड कर दीजिए, आप किसी और चीज़ में इसे यूज़ कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे हमें ये नहीं चाहिए, यहाँ पे हमें सिर्फ प्याज के पेडल्स चाहिए। और ये पनीर भी हम कट करके रख लेंगे। तो आप कोई से भी एक शेप दे दें सब सारी सब्जियों को, और सेम साइज़ में आप सारी सब्जियां कट करके रख लेंगे, क्योंकि देखने में भी बड़ा अच्छा लगता है, फिर बहुत अच्छा लगता है एक जैसी सारी सब्जियां कटी हुई रखी रहे तो। तो इसके लिए मैंने सारी सब्जियां वहाँ कट कर लिए, टमाटर भी मैंने कट करके रख लिए थे। थोड़े से मोटी स्किन की जो टमाटर है ना वो आप लोगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा। और दो मैंने शिमला मिर्च ली थी, दो मैंने टमाटर लिए थे और तीन मैंने प्याज लिए थे, और ये मैंने पनीर ले लिया था, दो सौ ग्राम करीबन पनीर था मेरे पास में। और ये मैंने दही ले लिया है। तो इस इस सब्जी में ना हमको खट्टा वाला दही चाहिए, अगर paneer tikka आप बना रहे हो तो फिर खट्टा दही नहीं चाहिए हमें। तो मैंने एक पूरा पैकेट यहाँ पे दही का ले लिया था जो आता है छोटा वाला। और मैंने लाल मिर्ची पाउडर डाला है, काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाला है, जीरा पाउडर डाला है, धनिया का पाउडर डाला है, हल्दी डाली है, और ये कसूरी मेथी जो है वो मैंने डाल दी है। काला नमक इसमें ऐड करेंगे हम लोग। <clears throat> तो कसूरी मेथी को थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था, उसके बाद में जो है मैंने हाथों से क्रश करके और उसको डाल दिया है। तो दही आपको उस हिसाब से डालना है कि आपकी सब्जियाँ कितनी हैं, क्योंकि सारी सब्जियाँ कोट हो जाएँ और थोड़ा ज़्यादा ही लेना है हमको यहाँ पे। हम बेसन भी थोड़ा ज़्यादा यूज़ करेंगे और दही भी थोड़ा ज़्यादा यूज़ करेंगे, क्योंकि हम इसको सब्जी की फॉर्म में बना रहे हैं, हम paneer tikka नहीं बना रहे हैं। टिक्का अगर हम बना रहे हैं तो फिर दोनों की ही क्वांटिटी जो है कम कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पूरा पैकेट भर के जो है दही ले लिया था, 200 ग्राम करीबन दही ले लिया था और चार से पाँच यहाँ मैंने बेसन, भुना हुआ बेसन मैंने यहाँ पे पहले से मैंने भून के रख लिया था, वो बेसन मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। और अगर आप paneer tikka बना रहे हो इस स्क्यूअर में लगा के आप तवा पे या गैस पे उसको करोगे तो उसके लिए फिर आपको बेसन भी थोड़ा कम लेना है और दही भी आपको कम लेना है। पर मैं बार बार बोल रही हूँ कि मुझे ये सब्जी फॉर्म में बनाना था, इसलिए मैंने दही और बेसन दोनों ही चीज़ मैंने थोड़ी ज़्यादा ली है। और मुझे यहाँ पे थोड़ा सा रेड कलर कम लग रहा था क्योंकि मेरी जो तीखी वाली मिर्ची है उनमें बिल्कुल भी कलर नहीं है, तो इसलिए फिर मैंने काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और ऐड किया था। तो इसको अच्छे से हम लोग एक विस्कर की मदद से, और विस्कर नहीं है तो हाथ से भी फिट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सरसों का तेल हमने गरम कर लिया था, सरसों का तेल ही इसमें जाएगा। इसकी जो झार होती है ना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने आप देख रहे हो बड़ी जो चम्मच है उससे आधी चम्मच तेल जो है मैंने गर्म कर लिया था, सरसों का तेल है, मस्टर्ड ऑयल, और वो गर्म करना है हमको। और उसके बाद में ये जो हमारा मैरिनेशन हमने करके रखा है ना उसमें डाल देंगे। और नमक यहाँ पे हम लोग देख लेंगे कितना क्या डालना है, थोड़ा सा टेस्ट करके आप लोग देख लीजिएगा यहीं पे, तो उसके हिसाब से जो है ऐड कर दीजिएगा। तो अब ये जो मैरिनेशन हमारा बन के रेडी हो गया है, इसके बाद में हम सब्जियाँ सारी ही डाल देंगे। ये देखिए आपको मैं टमाटर दिखा रही हूँ कि मैंने कैसे इनको तैयार करके रखा है। और इस मैरिनेशन में मिला के कम से कम एक डेढ़ घंटे करीबन करीबन मैंने रखा था। आपके पास जितना टाइम है उतना आप इसको रख दें, और जितना रखोगे उतना अच्छा रहेगा। और इनको सारी सब्जियों को जो है हम कोट करके रख देंगे। तो अब हम बढ़िया से इसे मिक्स कर देंगे सारी सब्जियाँ, और अब पनीर डाल देंगे हम इसमें। तो ये ताकि क्या है ना सारा मैरिनेशन ऑब्जॉर्व कर लेगा, सारे मसालों का फ्लेवर इन सब्जियों में आ जाएगा। तो आप कम से कम बीस से तीस मिनट तो कम से कम इन सब्जियों को रखें अगर मैरिनेशन में, बिल्कुल ही तुरंत तान करके और बना ना लें। जितना रेस्ट कराओगे उतना ही फ्लेवरफुल हमारी सब्जी बन के रेडी होगी। तो ये मैं बार बार बोल रही हूँ कि paneer tikka नहीं है, ये सब्ज़ी है, kadhai paneer tikka सब्जी है। तो बड़ी ही टेस्टी लगी थी बनने के बाद में, इतनी टेस्टी, <clears throat> बहुत टेस्टी।
कड़ा, ये दो घंटे बाद, मैंने पूरे दो घंटे तक इसको रख दिया था मैरिनेशन को और एक कढ़ाई ले लिए, इसमें ऑयल डालेंगे। अच्छा आप paneer tikka बना रहे हो ना, कढ़ाई में अगर बनाना चाह रहे हो तो फिर ऑयल मत रखिएगा, ऑयल स्किप करना है पूरी तरह से और हाई फ्लेम पे इसे आप जो है रोस्ट करिएगा। तो उससे क्या है, एक एक स्मोकी सा फ्लेवर इसमें आ जाएगा। और क्योंकि मैं सब्ज़ी बना रही हूँ तो इसलिए मैंने ऑयल लिया है और फिर इसको सारे मामले को हम जो है ऐड कर देंगे इसमें और कम से कम 10 से 15 मिनट इसे हम चलाएँगे। थोड़ी सी जब तक कि ये सारी चीज़ें एक साथ ना हो जाएँ तब तक हम इसे पकाएँगे। तो कभी लो कभी हाई मीडियम पे इसको पकाते रहिएगा जब तक कि ये जो शिमला मिर्च है वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, मतलब बिल्कुल कच्चा फ्लेवर ना रहे, कच्चा फ्लेवर इसका जो है चला जाए, तब तक हमें इसको पकाना है। तो ये हमारा बड़ी ही टेस्टी सी kadhai paneer tikka बन के रेडी है। मतलब थोड़ी देर चलाओगे ना, जितनी देर आप चलाओगे उतनी देर अच्छा ही रहेगा। तो क्योंकि हमने इसमें बेसन डाला है, हालाँकि बेसन तो हमारा भुना हुआ है, पर फिर भी थोड़ी देर हम इसको चलाएँगे। थोड़ी देर क्या, पंद्रह पंद्रह मिनट तो आपको इसको करना ही करना है गैस पे। कभी हाई कर लीजिए फ्लेम, कभी लो कर लीजिए, तो ऐसे करके इसको पकाते रहिए। ढकिए मत, चलाते हुए ही पका लीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है अलट पलट करते हुए सब पक जाएँगे। और ये प्याज और जो शिमला मिर्च है ना, इन्हें हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करनी है, ज़्यादा नहीं गलानी है। फिर क्या है, सारी की सारी चीज़ें फिर घुल मिल जाएँगी तो फिर वो मज़ा नहीं आएगा। ये सारी चीज़ें एक बाइट होना चाहिए, तो उस हिसाब से हमें इन्हें भूनना है इस सब्ज़ी को। तो टमाटर देखिए टमाटर भी ज़्यादा गले नहीं है यहाँ पे। तो ये हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई।
अचार लग रहा है तो पूरा।
थोड़ा सा धनिया इस पे डालिए, एक हरी मिर्ची डालिए स्प्लिट करके और बस इंजॉय कीजिए आप चावल के साथ।
मम्मी। हम्म।
अच्छा ये इसके साथ में और सब्ज़ी की ज़रूरत भी नहीं है, अकेली ये सब्ज़ी काफ़ी है रोटी पराठे के साथ में। आ, मैंने तो दाल भी बनाई थी, पराठे भी बनाए थे, रोटी भी बनाई थी, बहुत सारी चीज़ें बनाई थी। तो थैंक यू सो मच.